दोस्तों वेलकम टो यूटूब चैनल दोस्तों दोस्तों HDFC बैंग ने इसेटी से जाथ मिलके HDFC आइसेटीस बैंक कर दिया जी हां दोस्तों और इस परसेंट नहीं टैन परसेंट नहीं आपको लग वह बंदा से सब्सक्राइब करेंगे तो आप यहां पर देखेंगे तो आप यहां पर देखेंगे तो आपको फॉर बैंक्स मिलते हैं जो डूपी करेंगे होते हैं जिनको लिंक कर सकते हैं इस लिए पैसर टांसों कर सकते हो और दूसर आपको इसमें जो आप सब्सक्राइब करते हैं करते हैं तो आपको दस परसेंट तक का कैस्वेक रहता है इसमें रूपे के क्रेडिट कार्ड में आपको एक्सराइब करते हैं आप ऊपको छूप्ट सकते हैं इसे बेट》 पोड़ी हुआ कर सब्सक्राइब करते हैं तो आपको कुछ चार लगते हैं जो एक से दो पर सेंट थक होता stripes लगता है लेकिन बिल्कुल आपको जीरो लगेगा लेकिन पर कंडिशन आपको यह जो है मैक्सिम के सब्सक्राइब आपको तक दिया जाता है पर मन और फॉर्ट बेनिफिट इस केड़ी कार्ड का यह होता है कि इसमें आपको रेलवे लॉंच एसे मिल जाता है है इससाल में पर फुर आप लोउंच ऑक्ते हैं पर आपको एक नाप्र पर सकते ह siete कर सकते हो इस में अब फ्युन वहिवे कंडी कर सकते हैं तो इसमें आपको फ्यूल सझाज यह रहता है इसमें आपको minimum condition होती कि 400-500 की रुपीज आपको amount use करना होता है तो आपको full charge वेवे मिलता है जो maximum आपको 250 तक आपको एक cap limit दी गई है इसमें दोस्तों अभी इनकी reward point की reduction की बात करें तो इसमें जो card card पर आपको cash point मिलते हैं जो आपको 100 रुपीज investment करने 5 cash point मिलते हैं अगर आप इन 5 cash point का यूज करते हैं यूज करने में तो आपको इनकी value जो है equal to one rupees मिलता है तो आप 5% cash back इसमें पा सकते हैं और 5% आपको smart buy से करें तो आपको ज्यादा benefit होगा दोस्तों दूसरा आप इनकी reward point का रिडिम करते हैं फ्लाइट booking या होटल booking में कुछ statement के साथ एजिस करते हैं तो इनकी one case back point की value जो 30 पैसा के क्लेंट होती है जाप smart buy के platform के तुरू से टिकट booking करो आप अगर फ्लाइट टिकट booking करते हैं तो इनकी value जो होती है 30 पैसा के क्लेंट होती है दोस्तों दूसरा जो minimum case back point जो required होते हैं redemption करने के लिए statement के अगेंस्ट तो आपको minimum five hundred point case back point चाहिए होते हैं तो जब आपके पास five hundred case back point होते हैं तो आप उसको एज अपने statement कर सकते हैं दोस्तों अब हम से बैंक की रुपे के बात करें तो इसमें salary person जिनकी एज twenty one से sixty year के बीच में और जो इसको ले सकता है या self-employed person भी ले सकता है जो इंकम फाइल करता हो दोस्तों भी इनकी फियो चार्ज की बात करते हैं तो इसमें जोनिंग फीज आपको 500 प्लस जेस्ट लगता है पर आपको एक welcome benefit में के रूप में आपको 500 का आपको 500 प्लस जाटे लगते हैं यह भी आपको वे रोजाता है अब आप वन पॉइंट फाइब लाग तक आप इसको इसको कर देते हैं और मैं लिस्टों आचीव कर लेता है और दोस्तों एक को चीज़़ बताँ होना चाहूंगा कि आपको प्रशेश करते हैं और इस केडिर कार्ट का सबसे अचाब बेनिफिट यहीं कि आपको रेलवेल लॉंज मिल जाता है दूसरा आपको इसमें केस्बेक मिलता है यह पॉइंट की फॉर्म में जो कि 5% तक कर रहता है अगर आपको इसको कर सकते हैं और अपना केडिकार्ट से सब्सक्राइब करते हैं और आपको वीडियो कैसे लगा जूरूर बताना तो दोस्तों इस वीडियो का आप सेर करना मनें दोस्ताथ मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक यू वेरे मच